Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, bike, scooter, scooty, इनके बहुत सारे अलग-अलग पार्ट्स के सर्विसिंग, मेंटेनेंस, क्लीनिंग और चेंज इंटरवल के ऊपर मैंने कई सारे वीडियोस को अपलोड किया है। और फ्रेंड्स, बहुत सारे वीडियोस में मैंने देखा है कि बहुत सारे लोगों का एक कॉमन सा सवाल आता है। लोग ये कहते हैं कि उनके Bike या Scooter का जो Disc brake rotor plate है वो बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है, उसमें जंग लग गया है, तो उसे किस तरह से क्लीन किया जाए, उसे किस तरह से मेंटेन किया जाए और क्या हम लोग Disc brake rotor plate में किसी भी तरह का Oil, Lube या किसी भी तरह के स्प्रे को डाल सकते हैं कि नहीं डाल सकते। बहुत सारे सवाल इस तरह से आते हैं। तो फ्रेंड देखिए, मैंने क्या किया कि एक प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट किया, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी होती है कि जब तक वो खुद से चेक नहीं करो तो उसे सही से बता पाना मुश्किल होता है और आपके लिए समझना भी मुश्किल हो सकता है। तो मैंने क्या किया कि जो मेरा Bajaj एवेंजर Bike है उसका जो फ्रंट का Disc brake rotor plate है वहां पे WD-40 को डाला, उसके बाद उसे अच्छी तरह से साफ भी कर दिया। अब फ्रेंड्स, इससे जो Disc brake rotor plate है वो तो बहुत अच्छी तरह से साफ हो गया, लेकिन इसके बाद जब मैंने अपने Bike को चलाया तो मैंने देखा कि जो Bike का जो फ्रंट का आगे का Brake है वो सही से काम ही नहीं कर रहा। मैंने नॉर्मल ब्रेकिंग किया तो मैंने देखा कि जो Brake है वो स्लिप कर रहा है, वो फिसल जा रहा है, ठीक से Brake नहीं लग रहा। मैंने हार्ड ब्रेकिंग किया तो देखा कि और ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा, Brake और ज्यादा फिसल जा रहा है। इन शॉर्ट जो ब्रेकिंग है वो बहुत ज्यादा गड़बड़ हो गई और जो राइडिंग है इससे बहुत ज्यादा अनसेफ हो सकता है। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट सवाल है जिसका जवाब मैं आपको देना चाहूंगा। पहला सवाल है कि Disc brake rotor plate को साफ करने के लिए हम लोग किन किन चीजों को बिल्कुल नहीं यूज करना चाहिए, नहीं डालना चाहिए, और दूसरा सवाल, अगर हम लोग को क्लीनिंग या मेंटेनेंस करना है तो वो किस तरह से करना चाहिए। चलिए मैं आपको ये बता देता हूं। और हाँ, वीडियो अच्छा लगने पे वीडियो को लाइक जरूर कर दे और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। तो पहला सवाल का तो जवाब यही है कि Disc brake rotor plate चूंकि ब्रेकिंग से जुड़ा हुआ है, इसलिए वहां पे आपको किसी भी तरह के Lube को नहीं डालना है, चाहे Chain Lube हो या दूसरा कोई भी Lube हो, बिल्कुल नहीं डालना है। कोई भी Oil हो, चाहे गियर Oil हो, इंजन Oil हो, कुछ भी Oil है उसे भी नहीं डालना है Disc brake rotor plate को साफ करने के लिए। इसके अलावा कोई भी तरह का स्प्रे हो, ग्रीस हो, WD-40 क्यों ना हो, इन सब चीजों को Disc brake rotor plate से जंग निकालने के लिए, किसी भी तरह की सफाई के लिए बिल्कुल यूज नहीं करना है। इन शॉर्ट, ऐसी कोई भी चीज जिसमें ग्रीसिंग वाली प्रॉपर्टी हो, लुब्रिकेशन वाली प्रॉपर्टी हो, चिकनाहट वाली जो प्रॉपर्टी है, अगर वो है तो वो आपको बिल्कुल वहां पे नहीं डालना है। Brake का प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकता है और राइडिंग अनसेफ हो सकती है, इस वजह से इस बात का ख्याल रखें। अब दूसरे सवाल पे आते हैं, तो फिर किन चीजों को डालना है, किस तरह से मेंटेन करना है। तो देखो, बहुत सिंपल सी बात यह है कि टाइम टाइम पे आप क्या करो कि जो हमारा Disc brake rotor plate है उसमें क्लीनिंग करते रहो। चाहे आप जो ड्राई क्लोथ है, जो सूखा कपड़ा, उससे क्लीनिंग कर लो, चाहे जो वेट क्लोथ है, जो गीला कपड़ा, उससे क्लीनिंग कर लो। इसके अलावा अगर जब आप अपने Bike को या Scooter को धोते हो तो उस टाइम पे जिस भी वॉशिंग शैम्पू है, जिस भी चीज़ का आप यूज़ करते हो, उससे आप अच्छी तरह से क्लीन कर दो। तो इस तरह से आपको Disc brake rotor plate को मेंटेन करना पड़ेगा। आप कोशिश करो कि उसमें जंग लगे ही नहीं, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि 10 दिन 15 दिन में जंग लग जाता है।
आप बहुत लंबे समय तक गंदा छोड़ देते हो, उसमें पानी आ रहा है, धूल मिट्टी वगैरह आ रहा है, तभी जाके जंग लगता है। तो जंग लगने से बचाना यहाँ पे ज़्यादा बेहतर होगा। ऐसा नहीं कि जंग लग गया और उसके बाद परेशान है, कुछ Lube वगैरह डाल के उसे साफ कर रहे हो, वो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा। आप थोड़ा बीच बीच में कोशिश करो, कपड़ा मारते रहो, उसे साफ करते रहो और उसमें जंग नहीं लगने दो। मैं ये आपको सजेस्ट करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, वैसे मैं आपको बता दूं कि अपने Bike या Scooter को मेंटेन करने के लिए जिस भी तरह के Chain Lube, चेन स्प्रे, जो चेन हमारा क्लीनिंग ब्रश हो गया, इसके अलावा जो WD-40 हो गया, इसके अलावा पॉलिश, जो वॉशिंग शैम्पू है, इन सब का जो मैं यूज़ करता हूं उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा, तो आप चाहे तो उन्हें भी चेक कर सकते हो। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियो के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.